हेलो दोस्तों, आप सभी को sudhir creative classes में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग कक्षा टेन का हिंदी का हिंदी का क्षितिज बुक का हम लोग आज चैप्टर फाइव देखने वाले हैं, जिस चैप्टर का नाम है उत्साह अट नहीं रही है। ये चैप्टर को हम लोग दो पार्ट में देखेंगे। ये हम लोग का पहला पार्ट है। चलिए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। इस चैप्टर का पहला जो प्रश्न है, प्रश्न बोल रहा है अट नहीं रही है कविता के कवि कौन है, तो बताना है कि इसका राइटर कौन है। तो दोस्तों याद रखना है, इसका राइटर जो है वो है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, यानी ऑप्शन नंबर जो है दो वाला इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है दो नंबर, अट नहीं रही है कविता के आधार पर बताइए कि किस ऋतु में प्राकृतिक की सुंदरता अत्यधिक बढ़ जाती है। तो आपको याद रखना है फागुन यानी वसंत ऋतु में, ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है, अट नहीं रही है कविता में कवि ने किसका वर्णन किया है। तो याद रखना है प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन किया है, यानी ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है चौथा नंबर, फागुन के आगमन से पेड़ों की डालियों पर स्वरूप किस तरह का हो गया। तो आपको याद रखना है डालियाँ पत्तों से भर गई, यानी ऑप्शन नंबर जो है दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, डालियाँ पत्तों से भर गई। नेक्स्ट प्रश्न है पांचवा नंबर, पांच नंबर प्रश्न है, अट नहीं रही है पंक्ति में कवि क्या कहना चाहता है। चलिए यहाँ पर ऑप्शन देखते हैं। पहला जो ऑप्शन है सब जगह सुंदरता फैली हुई है, ये बात तो सत्य है, ये कहना चाहते हैं कवि। दूसरा है रंग बिरंगे फूल पत्ते छा गए, ये भी बात सही है। पतझड़ आ गया, ये गलत है, पतझड़ नहीं आता है, है ना। तो ए और बी इसका दोनों सही है, इसलिए इसका सही जवाब चार नंबर हो जाएगा, जिसमें ए और बी वाला दोनों ऑप्शन दिया हुआ है। अगला प्रश्न है छठा नंबर प्रश्न, देखिए इसमें ऑप्शन नहीं दिख रहा है, ऑप्शन नीचे है, मैं आपको अभी ऑप्शन दिखाऊंगा। अट नहीं रही है कविता में चारों तरफ किसकी सुंदरता फैली हुई है। ये जो कविता है इसमें चारों तरफ किसका सुंदरता फैला हुआ है। देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन है, इसमें से एक ऑप्शन सही होगा, आपको बताना है इसका जो सही जवाब क्या होगा। तो इसका सही जवाब हो जाएगा फागुन, यानी ऑप्शन नंबर जो है एक इसका राइट आंसर हो जाएगा, एक वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है सात नंबर, कवि की आंखें किसकी ओर से हट नहीं पा रही है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो होगा प्राकृतिक सुंदरता की ओर से, यानी ऑप्शन नंबर जो है थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है आठ नंबर, आठ नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, फागुन आते ही वन उपवन में क्या परिवर्तन होने लगता है? जैसे ही फागुन आता है तो क्या परिवर्तन होता है आपको ये बताना है। यहाँ पर तीन ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा पेड़, पेड़ों पर रंग बिरंगे फूल खिलने लगते हैं, यानी ऑप्शन नंबर जो है थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है नौ नंबर, कवि की आंख फागुन की सुंदरता से इसीलिए नहीं हट रही है क्योंकि, तो इसका जो राइट, राइट आंसर होगा वो होगा फागुन का सौंदर्य अनूठा है, यानी ऑप्शन नंबर जो है एक इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है दस नंबर। दस नंबर प्रश्न क्या कर रहा है, वन के वैभव में क्या कूट कूट कर भरा है? तो दोस्तों याद रखना है शोभा एवं सौंदर्य जो है वो कूट कूट कर भरा है, यानी ऑप्शन नंबर जो है चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला नंबर प्रश्न, अगला है ग्यारह नंबर प्रश्न, देखिए क्या बोल रहा है, फागुन अन्य ऋतुओं से किस प्रकार भिन्न है? आपको बताना है कि फागुन जो है वो किस प्रकार सभी ऋतु से अलग है। तो आपको याद रखना है सुहावने मौसम के कारण ये जो ऋतु है ये बहुत ही सुहावना मौसम देता है, यानी ऑप्शन नंबर जो है एक इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है बारह नंबर, कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, पंक्ति में किसकी विशेषता व्यंजित हुई है? तो दोस्तों याद रखना है फूलों की, यानी ऑप्शन नंबर जो है चार इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है तेरह नंबर, फागुन मास में कैसी हवाएं चल रही है? याद रखना है फागुन मास में मांदक हवाएं चल रही है, यानी ऑप्शन नंबर जो है चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है चार नंबर, ये सॉरी चौदह नंबर, फागुन मास के कारण लोगों के चेहरे पर क्या है? फागुन मास के कारण लोगों के चेहरे पर क्या है? तो लोगों के चेहरे पर बहुत खुशी है, यानी ऑप्शन नंबर जो है थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है पंद्रह नंबर, किस महीने में चारों तरफ हरियाली छा जाती है? तो दोस्तों याद रखना है वो जो महीना वो फागुन, फागुन महीना में चारों तरफ हरियाली छा जाती है, यानी ऑप्शन नंबर जो है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों हम लोग एक पार्ट को देख लिए, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सेकेंड पार्ट को देखेंगे। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.